हेलो बच्छो मैं हूँ सुसील और मैं आपको सब्सक्राइब करता हूँ लर्णिंग फाइपर और आज मैं आपके लिए लाया हूँ अर्शास 2022 का वारल पेपर जिसमें आपके लिए इंपोर्टेंट कुस्टिंस जो आपके 2022 को पेपर में आ सकते हैं जिसमें आपको ध्यान पर अपने वर्ड पावर पर और वर्डों पर जो आप लिक कर अच्छे नंबर पास सकते हैं तो बेटा आप उन्चीजों के ध्यान दीजीगा जो मैंने आपको वीडियो में बताई है ठीक है तो मेरी वीडियो अंग तक जुरूर देखे जिसमें आपको आपकी कुस्टिं में आने अले प्रॉब्लम का solution मिलेगा तो चले बच्छों शुरू करते हैं कि और सास्त का पेपर आप कैसे हल करेंगे और कितने word का question कौन सा लिखेंगे तो बेटा जो एक नंबर का question है ये 10 हैं जिसमें आपको optional है भाई ये तो option दे रही है ठीक है आचा जो दूसरा आपका आता है तीन नंबर के question ये आपके आते हैं आठ जिसमें 24 नंबर का है तो बेटा इसमें कम से कम आप 30 से 40 वर्ड तक ठीक है ना 40 सब्दों तक लिख सकते हैं जो आपके तीन नंबर में गेन हो सकता है आचा जो नेश्ट है सेजन 6 से 6 नंबर के 6 question आते हैं ये 36 नंबर होता है जिसमें आपको 70 से लेकर 80 वर्ड तक आपको नोडेट करने हैं आचा अब इसके बाद में जो लाश्ट आता है 10 नंबर के 3 question तो बेटा ये 35 नंबर हो गया जिसमें आपको 150 से लेकर 200 वर्ड तक लिखना है तो बेटा इसमें लिखना तो हई है लेकिन अपने मन से ऐसे वर्ड यूज़ना करें जो normal utilization में या उपयोगता में आप लाते हैं इसमें आपको उन वर्ड को लिखना है जो question के कर लेंगे उतना ही अच्छा examar आपको numbers भी देगा और इन numbers के लिए कम से कम आपको अर्थ सास्त्र से संबंदित वर्डों का उपयोग भी करना है ठीक है तो यह आपको हो गया है कि आपको कितना लिखना है और कैसे लिखना है यह मैं आपको बता दिया अब मैं आपको बता करते हैं और वो मैं आपको बताने जा रहा हूं ठीक है जिसमें आपको छोड़ी चीजे जो लिखना है क्या important है उस topic पर आपसे ज्यादा मेहनत करनी है अच्छा अब इसमें जो आपका है पहला है अर्थ सास्त्र इकनॉमिक इसका मीनिम ठीक है और इसमें आपका आता है आपका कम से कम यह आपका लॉंग कोश्चन में आता है और जिसमें आपको important चीजे मिल जाएंगे अच्छा अब इसके opposite में भी कह सकते हैं इससे next जो important topic है जिसमें आपको मेहनत करनी है उब्वोगता संतुलन ठीक है कंजूमर एकली बीरियम जिसमें आपको मीनिंग ठीक है और तशस्ता वग्र ठीक है इंडफ्रिंस कर ठीक है और आपकी उब्वोगता संतुलन की इस्टी ठीक है कंडिशन और कंडिशन और कंजूमर एकली बीरियम तो यह ऐसे topic है बेटा जिसमें आपके long question और आपके 6 number के question आ सकते हैं ठीक है अच्छा अब इसके बाद जो next आप मांग तो इसमें बेटा बहुत सैसे चीज़े हैं जो पूछी जा सकती है स्रेडी ठीक है ना या इसके प्रकार flexibility यह काफी चीज़े इसमें होती है लेकिन जिन में आपको focus करना है वो है factor applying for the price elasticity of demand ठीक है इसका मतलब है मांग की लोचकी कीमत को प्रवाइद करने लें तत्व कारक और बाजार मांग demand market तो यह ऐसे टॉपिक के बेटा जो आपके धान देना है आपको जो सबसे आदा ही टॉपिक पूछा भी जाता है अच्छा उसके बाद आपका कुल निर्धायट करने लें तत्व कुल लागत निर्धायट करने लें तत्व प्रवाइबल कोस्ट एवरेज कोस्ट तो इनिंग यह टिपडी में भी पूछा जा सकता है ठीके ना अच्छा अब इस्टी बाद में जो आपका है मांगें पूर्ति की साधान प्रियोग ठीके ना और नियुंतम मुल अधार बाजार संतुलन यह आपके सिम्पल अप्लिकेशन देमांड एंड सप्लाइब यह ऐसे टॉपिए हैं जो आपके अच्छे सकते हैं इनकी देश में क्रमाल यह इनके मेरी ऍस ऐचकित अठीक है जो आपके short कॉस्ट इसी के यह सकते हैं तीन नमबर यह तो वह मैं आहँ को अता रहूं इस्थानप मन वस्त्वें टीक है प्लेस्टमेंट प्लेस्टोंड गोड्स, पूरक बस्तमें, कंप्लीमेंटरी गोड्स, मैंने आपको लाज्ट वीडियो में संधहयद आज के बारे में, सीमान, प्रतिस्थापंदर, मार्जल, रिप्लेस्मेंट ट्रेट, एन एक्षि ग्रोजगार, फुल इंप्लाइमेंट, और प्रतेक्ष एवं आप्रतेक्ष कर, डारेक्ट एंड इंडारेक्ट टेक्चेज, न्यून मांग एवं अधिमांग, लेस एंड मोर डिमांड, ठीके, चालू खाता, पुझी खाता, करेंट अकाउंट, कैट्टल अकाउंट, ठीके, ये लाज्ट येर आपके ठारा सत्रक में एक कुष्चन पूछे जा चुके हैं, और 19 में भी मेंशन हो चुके हैं, ठीके, तो राष्टिया है, नैशनल इंकम, जुसमें आपको, जी एन पी, एन एन पी, जी डी पी, आई पी आई, ठीके, और इन टॉपिक पर धान देना है, जो आपके थेयोरी में भी है, ठीके आच्छा, अब इसके बादनाब का है, कॉमर्स, बैंक के बारे में, तो बेटा, बैंक के बारे में आपको बताऊं, फंक्शनस, मोश्च इंपरेंट होते हैं, कि उनका, उद्रक वहा, उनके क्या फंक्शनस हैं, ठीके, या इनगी क्या इंपरेंट्स है, ये टॉपिक में ह आपके हैं अच्छा इसके बाद में बजट कार्थ बजट का उद्देश ठीक है बजट की मेनिंग और आपका राजस पुंजिगत मनद रिवेन्यू एंड कैटल यह आपके ऐसे राजस हैं जिनमें आपको मैक्सम अच्छे टापिक मिल जकते हैं अच्छा अब इसमें ऐसे घ हमने क्या चीज़े आय सकती हैं तो बेटा इन टॉपिक पर ध्यान दीजिएगा यह टॉपिक आने वाले हैं अच्छा अब इसके बाद में एक आपका दिया गया टॉपिक भुक्तान संतुलन ठीक ना बैलन्स ऑप पेमेंट अगाउंट यह एक ऐसा लाश्ट टॉपिक है बिटा जिसमें आपके भुक्तान से रिलिटेट देश के अंदर और देश के बाहर बिदिसी दोनों ही तरीके से पेमेंट के बारे में कन्फूजन हो तो बेटा कन्फूज मत होना कोश्चन को ध्यान से पढ़ना और आराम से अंसर लिखना लेकिन वर्ड टाइम सुझ समझ के तो अब यह आपके लिए हुचके हैं अब इसमें मैं आपको बता सबता हूं कि इनमें आप आपना दिखें कोश्चन्स आपके सामन है लिखना कितना है ताइम आपमेनेज कर सकते यह बाई इसके लिए आप कम से कम लॉइडंग के लिए बीश मिनट पर question में देब दीजे आप और इन questions के लिए जब तक आप time में देएंगे जब तक यह questions होने पाएंगे बाई यह question ऐसे हैं जो एक मिट्स और सकते हैं और दस मिट्टी लेसकते आपका जो आपके भूख कलपी question है तो बेटा ध्यान से यह एक घंटे में आपको तीन सब्सक्राइब कर सकते हैं तो पांच मिनट पर कोश्चन कर सकते हैं तो जो टाइम बचेगा आपको सोचने में और इस को पढ़ने में सब आराम से कर सकते हैं तो बेटा ध्यान से इन सारे कोश्चन्स पे अटेंशन करके ध्यान दीजिएगा ठीक है और एक और टापिक है जो आपका सबस्यादा फॉर्मिले में पूछा जाता है तो वह फॉर्मुला और उसको कैसे एप्लाइ किया जाता है वह मै आपका लगहो और जिसमें आपका को सबीगा जाहते सब्सक्राइब दाक्ता आपको को बता रहा हूं या फॉर्मूला वह संसे यह आपका अफॉर्माक्ता पॉंस सब्सक्राइब करना है या निकालना है टाफ। सब्सक्राइब है इना कंटी कंजप्शन स्फंक्शन ठीक है दा मैक्स मिनिमूम लेवल आप दे कंजप्शन्स 200 करोन एंड अट दा कंटेंट्स एंपीसी 0.8 इंवेश्मेंट आर्ट 300 करोन ठीक है यह रिक्वार्मेंट मैं लोग चेंज किया जा रहा है कि जो हमारी इंवेश्मेंट है उसको 300 करोन और बढ़ा दिया जाए तब आपकी नेस्टन इंकम क्या होगी क्या रिटर्माइंट करना है तो बेटा यहां पर आपको है मैं आपको बता दे रहा हूं जो हमारे question में given है ठीक है देखें से पहले हमको क्या find करना है income ठीक है तो income जो है मारे पास दिया जाता है वाई की नाम से जिसको हम वाई की नाम से income denote करते हैं ठीक है फार्मला आपको क्या है मैं आपको बताता हूं अच्छा तो बच्चों चलते हैं आपको जो मैंने फॉर्मला बताने के लिए का है वह मैं आपको फॉर्मला बताता हूं और इस फॉर्मले के आपके question भी solve कर देता हूं तो बेटा यह आपका है formula y बराबर 1 divide 1-m p c ठीक है अब question में हमारे पास क्या है यह कंजप्शंस CA plus investment ठीक है तो बेटा यह हमा पास formula है इस formula पर question में apply करना है ठीक है अब देखें इसमें क्या क्या चीज़े हैं तो wise जो denote करता है वह हमारी income को denote करता है कि हमारे पास कितना पैसा है या अच्छा और mp c question में हमारे पास given है marginal जो cost है वह आपका 0.8 given है ठीक है यह income आपको find करनी है c a यह हमारे कंजेसंस को denote करता है जिसकी cost 200 करोण में है ठीक है अच्छा अब जो आपका investment है मलब इन्होंने कहा है कि जो हमारा कंजेसंस है उस कंजेसंस की value को 300 और बढ़ा दिया जाए 300 और बढ़ाने का मतलब यह है कि आपका 200 करोण तो प्लस 300 और बढ़ जाएगा तो बेटा अगर 300 बढ़ जाता है तो उस समय आपका जो कंजेसंस है उसकी value 500 करोण हो जाएगी तो बेटा अब मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे apply किया जाता है तो यह आपको जो questions है ठीक है आचा y हमें find करना है तो question के हिसाथ से हमारे पास y की value निकालनी है जिसमें हमारे पास है 1 divided by 1 minus 0.80 यह आएगा 200 करोण पहले से कंजेसंस था प्लस 300 करोण का और investment हो जाएगा ठीक तो अब इसको हम solve करते हैं तो 1 दिया गया है अब इसको solve करेंगे तो यह आता है 1 से 0.8 हटेगा तो 0.2 आएगा जिसमें हमारे पास total value होती है 200 और 3 से मिला के कितना हो जाएगा 500 करोण अब इसको और भी solve करते हैं तो एक को divide करते हैं से तो इसको जब इससे डिवाइट करते हैं तो यह वेल्यों आती है 5 और यह हमारा ब्रैकट में और इवेंट था 500 तो अब इसको करते हैं तो 25 क्रोण यह हमारे पास जो income है वह हमारी कितनी हो जाएगी 25 क्रोण होगी तब हम उसमें 500 का investment कर सकते हैं कंजर्प्सन कर सकते हैं तो बेटा और यहागर कुछी जाएगी इसमें अगर savings या government investment है कुछ भी है तो बेटा उन चीजों को इसमें plus करते जाया जाएगा और ये आपका question हो जाएगा जो आपका 6 नमबर के question में या आपके 10 नमबर के question में ये पूछा जा सकता है बेटा और इस formula को ध्यान दीजिएगा इस formula में ये चीज़तों साथ में हैं और इसको change भी किया जा सकता है तो बच्चों मुझे उम्मीद है कि जो मैंने आपको paper बताया है वो आपकी समझ में आ गया है और आप उन चीजों पर जरूर ध्यान दें जो मैंने आपके लिए important topic हर topic से उठाए हैं अच्छा और अगर किसे प्रकार की आपकी problem होती है तो comment section में आके इसे आप